So guys welcome to Play Console. आज की इस वीडियो में बात करेंगे PlayStation 5 के नए commercial के बारे में जो कि कल लॉन्च हुआ है, और इस commercial को दिखाने का पर्पस क्या है इसके बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि यहाँ पे तीन चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट हुई हैं इस commercial के थ्रू। पहला है Haptic Feedback, दूसरा है Adaptive Trigger, तीसरा है 3D audio. ये तीन चीज़ें जो है PlayStation 5 की विनिंग पॉइंट्स हैं जिनको इस trailer में पूरी तरीके से रिवील किया गया है। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को एक लाइक कर दें। सबसे पहली चीज़ मैं ये कंफर्म कर दूं कि ये जो trailer आपने देखा है ये CGI trailer है, ये PlayStation 5 का ग्राफिक्स नहीं है। बहुत लोग अब ये कहेंगे कि क्या ये PlayStation 5 का गेम है, तो इसलिए इस चीज़ को मैं क्लियर कर देता हूँ कि ये PlayStation 5 का कोई भी गेम नहीं है, ना ही ये PlayStation 5 का गेम्स का ग्राफिक्स है, ये एक सिंपली CGI graphics है। तो बात करते हैं अब इस commercial trailer के बारे में। तो इस trailer में तीन की पॉइंट को दिखाया गया है जो कि है Haptic Feedback, 3D audio और Adaptive Trigger. और तीन सीन्स में तीन फीचर को दिखाया गया है, हर एक फीचर को एक एक सीन में दिखाया गया है। तो सबसे पहला जो सीन था वो था फ्रोज़न लेक का, जहाँ पे ये लड़की फ्रोज़न लेक पे होती है और कोई मॉन्स्टर जो है निकलकर इसका पीछा करता है, जो पूरी लेक है बर्फ़ की उसे तोड़कर। तो उस जगह पे जो दिखाया गया है वो Haptic Feedback दिखाया गया है, क्योंकि वहाँ पे जब वो बर्फ़ टूट रही होगी तो आपके कंट्रोलर पे जो फीडबैक मिलेगा आपको उस बर्फ़ पे चलने का, उस बर्फ़ पे दौड़ने का, या जब वो बर्फ़ की लेक टूटेगी तो आपको जो फीडबैक मिलेगा वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट मिलने वाला है, एक नेक्स्ट जेन फीडबैक मिलने वाला आपको। तो इसीलिए इस सीन में Haptic Feedback को दिखाया गया है। और दूसरे सीन की अगर बारे में बात की जाए तो दूसरे सीन एक फॉरेस्ट का है जहाँ पे बहुत सारे कैंप्स लगे हुए होते हैं और वहाँ पे 3D audio को हाईलाइट किया गया है। जब वहाँ पे एक लॉन्चर जो है उस लड़की के पास से होकर गुजरता है और दूसरी तरफ जाकर फटता है तो वहाँ पे 3D audio को दिखाया गया है। और उस सीन में एक रेडियो भी चलता है जहाँ पे दूसरे कैंप की तरफ एक रेडियो चलता है और उस रेडियो की आवाज़ भी उसी डायरेक्शन से आती है, तो ये भी 3D audio को रिप्रेजेंट करता है। तो ये फॉरेस्ट कैंप की जो सीन है ये बेसिकली 3D audio को रिप्रेजेंट करती है। अब आते हैं इसके थर्ड सीन के बारे में जो कि इसका लास्ट सीन है, वो है केव का सीन। जब ये लड़की केव में जाती है तो वहां पे अंदर जाने के बाद कुछ ब्लैक होल जैसा रहता है वहां पे, तो वो लड़की एक एरो को पुल करती है। तो उस एरो को जब वो पुल करती है तो वहां पे एक टेंशन बनेगा। इस सीन को दिखाने का मतलब है Adaptive Trigger को रिप्रेजेंट करना। Adaptive Trigger यानी कि एल टू are to होते हैं। जब ये लड़की एरो को पुल करती है तो वहां पे जो टेंशन बनेगा आपके आर टू पे वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट बनेगा और जैसे जैसे आप एरो को पुल करेंगे वैसे वैसे आपका टेंशन जो है बढ़ेगा, प्रेशर जो है आपका बढ़ेगा। तो उस सीन पे सिर्फ और सिर्फ Adaptive Trigger को रिप्रेजेंट किया गया है ताकि आपको समझ में आए कि न्यू Adaptive Trigger का काम क्या है और ये कैसे काम करता है। तो तीन कट सीन दिखाए गए हैं इस PlayStation 5 के New Commercial में और तीन फीचर को एक्सप्लेन भी किया गया है। तो तीनों सीन में तीन फीचर्स को एक्सप्लेन किया गया है और मुझे ये commercial बहुत अच्छा लगा। आपको मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूं, PlayStation 5 के जितने भी गेम्स हैं, जो लाइनअप है PlayStation 5 का, वो सारे गेम्स जो है इस डुअल सेंस कंट्रोलर के फीचर्स को सपोर्ट करेंगे और ये ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है IGN की तरफ से। तो PlayStation 5 के गेम्स में आपको डुअल सेंस कंट्रोलर का बहुत बड़ा रोल दिखने वाला है और इसीलिए PlayStation 5 के गेम्स में PS4 का कंट्रोलर सपोर्ट नहीं करता है, क्योंकि डुअल सेंस कंट्रोलर सिर्फ और सिर्फ PlayStation 5 के गेम्स के लिए बना है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको ये trailer कैसा लगा है और आपको तीनों में से कौन सा फीचर सबसे ज़्यादा पसंद आया है PlayStation 5 का, तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि आने वाली सारी अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.